नमस्कार बोंड़ो कोल किच्छन्स प्लेवर्स पाई नी बे दिटाल अपनालको स्वागटम जनाएशू। आज अपनालको लोगोट मौई स्यार कोवले विसरेशू गाजा और हल्वार एता खोप तुनिया मीठा रेसिपी। जो डिटी रेसिपी तो भार लगे तिन्हें होले मौर सेनल टो लाइक कोमेंग और स्यार कोवले विसरेशू आज अगर मेरे रेसिपी आप लोगों को पसल आए तो प्लीज मेरे सेनल को लाइक कोमेंग और स्यार कीजे और मेरी नवी दस्तों प्लीज मेरे सेनल को ना भूलिये तो चलिये मेरे किचिन में आजी रेसिपी पीटर बाबे मौय अथाट को प्रोजोना गाजर और खीनी लोशो आधा केजी जुखोर हाफ केजी गाजर ली है सेनी लोशो एट टेबल स्पून अपना लेका जोड़ी सेनी मिथा बिसे भाल पाए बेसे दीबो पारे दोस्तो मैंने सुगार ली है एट टेबल स्पून अगर आप लोगों का मिथा जादा पसन है तो जादा एट कर सकते हैं घी ली है तीन टेबल स्पून घी भी अप लोग अगर साथ है तो जादा एट कर सकती है घी लोशो तीनी टेबल स्पून अपनाल का घी लोगों का जोड़ो बिसे दीबो पीसर आरो एट करवो पारे निजोर पॉसन नुखरी ड्राइफ पूर्स लोशो आपकी पसन की जैस अगलात्त दोण लोशो इसे पसन करते हैं वेसर ड्राइफ पूस लीजी एक घ्लास दोडली है गाकर प्राइप अगिलास हता हो आरो रोडी कोलास नुखरे घ्लाश ब्रेशो ब्राइबल स्पून करते हैं घीस कर रख लेंगी एतिया मोई क्यारा हीटू गराम कोई लुआ पिसोद फ्लेम टू लो कोईशू तार पिसोद मोई तीनी टेबल स्पून घियू फाल्डर गोली बोदी आरो तार पिसोद ड्राइपुर्च कर नी प्राय एक मिनित मानों करो ने भाजी तुकी ठाम दोस्तो कराय को अच्छे तरह गराम करने के बाद तीन टेबल स्पून घीर गराम कर ली उसके बाद ड्राइपुर्च को करीब एक मिनित के लिए मिने इसे फ्राय कर लिया उसके बाद एक प्लेट में निकालके रख लूंगी ताकि मिने बाद में इसको यूज कर सकती एटिया उल्याई लूशु एकिनी आरो रोजवा जिखिनी घ्यूँ ताटे मौई भाके खिनी काम कुरीम आरो बंडोकोल फ्लेम टुकिन्टु मौई लो टु मिधिया मोटे रखिम आरो एया सो गाजर खिनी मौई पिहोनात पिसे लूलू मौई रुको नित्मारी लूशु आरो ग्राइंडर कुर्ब परक इन्टु बेसी मही हो जितु मौई भालना पाऊ दोस्तों देखिये मैंने घीज कर गाजर का रेडी कर लिया है अगर आप लो ग्राइंडर में पिस ना साते तो कर सेकते लेकिन बहुत ज्यादा पिस जाते तो मुझे पसंद नहीं है तो मैं ऐसे ही पसंद करती हूँ गुटेखिनी गाजर ठाली दिया पिस ओड लो फ्लेम मुझे एनने के को मियो पोसस्पनी थो मुझे भाजी मुझे लो फ्लेम में गाजर को मैंने ऐसे 25 मिन्स टक अच्छी तरह ऐसे भून कर रहूंगी चलाते रहूंगी ताकि उसके कच्छे बन निकल जाए पानी निकल उसके बाद एट कर दूंगी एक ग्लास दोध ओभी लो फ्लेम में रखकर अब भी मैंने उसको अच्छी तरह चलाके धकन देकर रखूंगी पीस-पीस में चलाते रहूंगी करीब 15-20 मिनिट्स गाज़ूर पाने फिने हमपूनन के उलायजवार फिसोत, फिजार फिसोत, माई एक गिलास घाक्षी दिलू खुब भालकोई लो रायश्युँँँशू फिसोत मोई धाकन तीम आया लो फ्लेम में कमियो 15-20 मिनिट्मान हमाय भाज़ीं किन्द माजे माजे निके धाकन दा प्राइ पुन्हर 20 बान हमोई लागे यहासो खूब ठुनिया कोई गाजर अच्छी तरह पक शुकी है देखिये और दोड को सक कर ली है गाजर ने बड़ी अच्छी तरह मिक्स होगे कालर भी तिरे दिरे अच्छी होलने लागेंगे अभी दोस्तों गाजर के हल्वा बनाने में थोड़ी सी धर्या की जर्रत होती है लेकिन उसकी रिजाल्ब बहुत ही मिथा होती है अभी मैंने एट कर दिया सुगर को एथिया मुए सेनिकी नी मिलाई देलू मुए आगो ते कुछू आप रोल के जोड़ी बिसारस मिथा भी से एट क मुए सकते है तो एट कीजी देखिये सेनि मिनाने की बाद पानी निकलनी लग है अधिया संगी नी मिलाई घरी आपीसोत लह लह गाजर के लए से अरो पानी खुप होया लेके भाजी मुभा दाय को यहां सोखो काईगो इसे करन गाजर और ठोका और ट्रिक्टो पानी उलाए हीले आरो गाजर खेनी हीजी गोल, सेनी और मिक्सो गोल एती एट कुर्म फाजी रोखा ड्राइपुरूच खेनी दोस्तो देखिये कच्छे पन पुरी की पुरी निकल गए पानी निकल जाने के बाद अभी एत कर दिया ड्राइपुर्च आप लोग जो भी मन की पसन है वही ड्राइपुर्च डालिये अच्छे लेगती है जैसे काजू, पिस्ता, अखरूत लेकिन छोटे छोटे करके डालि अच्छे लेगते है निजोर पसंदार नुखरे जिगनो ड्राइपुर्च डिवा खाली हुरु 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 कोई काटे दिवा अर एत कुरी दिलु मोई, इलाइची पावडर कीने, अभी एत कर दिया इलाइची पावडर, अभी बूनते रहेंगी लोग फ्लेम में, 20-20 सब्सक्राइब निजोरी में अभी बूनते नुखरे में, प्रिवा फ्लेम में जोर भाजे थाकिते रहीं ऐत कीने भाजे बूनते रहें प्लाइची खाली हुरु हाओ पारे नोट्वापने पुरी लग होको पारे, डोस्तो गाजर को में अच्छी तरता इसे ऊपर अपर स आप लोग सर्फ कर सकते बहुत अच्छी स्वीट दिस है तो दोस्तो अगर आच्छी लगे तो मेरी सेलान को लाइक कोमेंट से और सब्सक्राब करना ना भोलिए पुन्ध होकोल भाल लगी ले मूर रेसिपीटू मूर से ना लाटमल के कोमेंट कोरूगो खुब भाल लेक बत ने होला आजी लोए आहूं पुन्ध नोटूना ता रेसिपी लोए आहिए